हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? Chetna's Kitchen में एक बार फिर से स्वागत है आपका एक न्यू वीडियो के साथ। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे सर्दी स्पेशल बहुत ही टेस्टी सी, यम्मी सी, बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी। तो आज हम बनाएंगे आलू शिमला मिर्ची की और जो हरा प्याज होता है उनकी सब्ज़ी। तो फ्रेंड्स, हरा प्याज कोई भी सब्ज़ी हो उसमें चार चांद लगा देता है। और अभी सर्दियों के सीज़न में हरे प्याज की बहुत ही अच्छी सी फ्रेश हरा प्याज हमें मिल रहा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने हरे प्याज को कट कर लिया है और इसी के साथ जो आलू होते हैं वो मैंने नए वाले लिए हैं, तो उसका हमें छिलका नहीं उतारना, उसको अच्छे से वॉश करना है। लेकिन आप चाहो तो छिलका भी उतार सकते हो। अब हम इस लेंगे कुकर। मैं यहाँ पे ज़्यादातर सब्जियाँ कुकर के अंदर ही बनाती हूँ ताकि वो फटाफट बन जाए। तो तो कुकर के अंदर डालेंगे सरसों का तेल और तेल को कर देंगे अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल अच्छे से गर्म होने के बाद में हम इसके अंदर डाल रहे हैं जीरे को अच्छे से गर्म होने देते हैं। तो फ्रेंड्स, जीरा थोड़ा सा आ, मतलब फ्राई होने के बाद में, ब्राउन होने के बाद में मैंने इसके अंदर एक चम्मच के करीब कसूरी मेथी डाल दी है। आलू की सब्ज़ी के साथ इसका जो कॉम्बिनेशन होता है वो बहुत ही अच्छा होता है। और अब हम इसके अंदर डालेंगे दो कटे हुए प्याज, और प्याज को भी मैंने बड़े बड़े पीसेस के अंदर ही काटा है। प्याज वैसे कौन से पीस में भी आप काट सकते हो, बट प्याज ज़रूर डालना चाहिए जब भी आलू की सब्ज़ी बनाएं। और एक बात और बता देती हूँ, मेथी आप ज़रूर डालिएगा। अगर हरी मेथी है तो वो भी डाल सकते हो या फिर कसूरी मेथी भी डाल सकते हो। अब हम इसके अंदर डालेंगे दो कटी हुई शिमला मिर्ची। शिमला मिर्ची बहुत अच्छा फ्लेवर देती है आलू की सब्ज़ी के अंदर। तो अभी क्या है, हरी सब्ज़ी हमें मतलब बच्चों को खाने का बिल्कुल अच्छा बहाना है, क्योंकि जो बच्चे हैं आलू की सब्ज़ी बड़े चाव से खाते हैं। उसके साथ आप उसे हरा हरा जो प्याज होता है वो हरी शिमला मिर्ची खिला सकते हो। मैंने टमाटर भी डाल दिए हैं, सभी चीज़ों को अच्छे से फ्राई कर लिया है। और अब हम इसके अंदर डाल देंगे कटे हुए आलू और आलू को भी करेंगे अच्छे से मिक्स। फ्रेंड्स, बहुत अच्छी सब्ज़ी बनती है ये। जो हरा प्याज होता है ना, हरा प्याज कोई भी सब्ज़ी में डालो वो बहुत ही टेस्टी बन जाती है हरे प्याज से। और अभी हरे प्याज का सीज़न भी है तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये देखिए, सभी चीज़ें हमारी फ्राई होने के बाद में हम इसके अंदर डालेंगे नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, और हल्दी पाउडर डाल देंगे आधी छोटी चम्मच के करीब, धनिया पाउडर भी डाल देंगे लगभग दो चम्मच के करीब, और लाल मिर्ची पाउडर भी डालेंगे और एक चम्मच के करीब, और सभी मसालों को कर देंगे अच्छे से मिक्स। गैस का फ्लेम यहाँ पे हमें कम ही रखना है, कम फ्लेम पर हमें सभी चीज़ों को अच्छे से फ्राई कर लेना है। और अब मैं एक चम्मच के करीब इसके अंदर डाल दूँगी लहसुन का पेस्ट, इसको भी कर देंगे अच्छे से मिक्स। बस जो हरा प्याज है उसको हम लास्ट में डालेंगे, बिल्कुल लास्ट में, क्योंकि अगर अभी डाल देंगे तो वो गल जाएगा। और अब हम इसके अंदर डालेंगे पानी, थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से करेंगे मिक्स और ऊपर से लगा देंगे ढक्कन। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आलू की सब्ज़ी के अंदर हमें लगभग लगभग दो सीटी ही लगवानी चाहिए, ज़्यादा सीटी नहीं लगवानी चाहिए। ज़्यादा सीटी लगवाने से क्या होता है, जो आलू है वो गल जाएगा और टेस्ट ख़राब हो जाएगा। तो मैंने कुकर का ढक्कन बंद कर दिया आधा गिलास पानी डालने के बाद में, क्योंकि ग्रेवी बहुत टेस्टी बनती है। तो बस मैंने दो सीटी लगवाई है। दो सीटी के बाद में कुकर का ढक्कन ओपन करते हैं और देखिए हमारी बहुत ही टेस्टी सी, शानदार सी, मज़ेदार सी हमारी जो सब्ज़ी है आलू की वो बन के रेडी हो चुकी है।
और अब हम इसके अंदर डाल देंगे लास्ट में हरा प्याज, ताकि वो गले नहीं। बस हरा प्याज डालने के बाद में हमें इसको पकाना नहीं है। हरा प्याज डालने के बाद में हम इसको बस अच्छे ही, ऐसे ही अच्छे से मिक्स करेंगे। और ये देखिए हमारी जो आलू की सब्ज़ी है वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के रेडी हुई है, आप देख पा रहे होंगे। और हरे प्याज से बहुत अच्छा क्रंचीपन आ जाता है इसके अंदर। और लास्ट में डाल देंगे थोड़ा सा हरा धनिया। बस हमारी हो चुकी है आलू की और हरे प्याज की टेस्टी सब्ज़ी बनके तैयार। हरे धनिया से भी बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाता है। आप चाहो तो इसके अंदर है ना आप गरम मसाला भी डाल सकते हो, बट उसकी ज़रूरत ही नहीं है गरम मसाले की। ऐसे ही बहुत टेस्टी बन जाती है हमारी सब्ज़ी। और बस अब हम इसको अलग बर्तन में निकाल लेते हैं। बहुत ही यम्मी सी हमारी सब्ज़ी बनके रेडी हुई है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को। बहुत सिंपल है इसको बनाना, हर कोई इसको बना सकता है बहुत ही आसान से तरीके से। तो ओके फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को करना सब्सक्राइब, बेल आइकन को ज़रूर दबाना ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच जाए। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि कैसी लगी मेरी recipe. और आप भी इस तरीके से शिमला मिर्ची की, आलू की और जो हरा प्याज है उसकी सब्ज़ी ज़रूर ट्राई करना, बहुत पसंद आएगी सबको, बच्चों को कुछ ज़्यादा ही पसंद आएगी क्योंकि बच्चे हैं, बच्चों को आलू की वजह से हर सब्ज़ी कोई कुछ भी डाल दो आलू के अंदर वो चाव से खाएंगे। आप चाहो तो पालक भी डाल सकते हो। ओके फ्रेंड्स, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।